Explicit linking. Previously हमने डिस्कस किया था कि विंडोज़ जो है उसका एक बड़ा मेजर फीचर जो है that is dynamic link library. अब डायनामिक लिंक लाइब्रेरी से लिंक करने के लिए दो तरीके हैं, एक लोड टाइम पे और एक रन टाइम पे। लोड टाइम वाला जो है वो इम्प्लिसिट लिंकिंग कहलाता है, रन टाइम वाला जो है वो एक्सप्लिसिट लिंकिंग कहलाता है। अब हम ये देखेंगे एक्सप्लिसिट लिंकिंग जो है वो आप कैसे करते हैं। एक्सप्लिसिट लिंकिंग जो है नाम से ज़ाहिर है कि जब आप एक्सप्लिसिट लिंकिंग करते हैं तो आप प्रोग्राम के अंदर जिस डायरेक्ट डीएलएल के साथ आप लिंक करना चाह रहे हैं उस डीएलएल को एक्सप्लिसिटली स्पेसिफाई करते हैं। उस डीएलएल का नाम आप स्पेसिफाई करते हैं और उस डीएलएल को आप ओपन करते हैं और उस डीएलएल में पड़े हुए किसी प्रोसीजर को एक्सेस करते हैं। यानी कि आपको स्पेसिफिकली बताना पड़ता है कि आपने किस डीएलएल को एक्सेस करना है, इसलिए इसको एक्सप्लिसिट लिंकिंग कहा जा रहा है। वंस आप इस तरह से उसका नाम स्पेसिफाई करके डीएलएल को ओपन कर लेते हैं, डीएलएल के अंदर आप कोई एक फिर एंट्री पॉइंट देखते हैं, कोई आप आप एक अपना फंक्शन का नाम स्पेसिफाई करते हैं और उस फंक्शन का आप एंट्री पॉइंट कि कहाँ से वो फंक्शन स्टार्ट हो रहा है या प्रोसीजर स्टार्ट हो रहा है वो गेट करते हैं और फिर वो असाइन करते हैं अपने किसी एक वेरिएबल को। और वो वेरिएबल किस टाइप का होगा? वो वेरिएबल होगा एक pointer to a far function या फार प्रोसीजर, एक किसी फार प्रोसीजर को पॉइंट करने के लिए यूज़ होगा। उसको वो एड्रेस असाइन कर देंगे और अब इस फार पॉइंटर के थ्रू आप उस प्रोसीजर को एक्सेस करेंगे। तो ये सारे काम करने के लिए, डीएलएल को लोड करने के लिए, फंक्शन का एड्रेस गेट करने के लिए सर्टेन एपीआईज रिक्वायर्ड हैं। अब हम देखते हैं कि कौन सी एपीआईज रिक्वायर्ड है। सबसे पहले जो एपीआई रिक्वायर्ड है वो है लोड लाइब्रेरी। लोड लाइब्रेरी के अंदर दो कह लें कि इसके वेरिएंट्स हैं, एक लोड लाइब्रेरी सिंपल और एक लोड लाइब्रेरी EX। इसके अंदर आप जस्ट सिंपली लाइब्रेरी का नाम स्पेसिफाई करते हैं, उसका फ़ाइल नेम। जब फ़ाइल नेम आप स्पेसिफाई करते हैं तो आपको साथ एक्सटेंशन स्पेसिफाई करने की आमतौर पर ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर फ़ाइल सक्सेसफुली लोड हो जाती है तो एच मॉड्यूल, एच मॉड्यूल एक हैंडल है, हैंडल टू मॉड्यूल, इसकी वैल्यू जो है नॉट नल होगी। अगर नल होती है तो इसका मतलब है कि आपका ये फंक्शन फेल हो गया, किसी वजह से वो पाथ गलत है या नाम गलत है, जो आप डीएलएल आपने स्पेसिफाई की है वो किसी वजह से ओपन नहीं हो सकी। इसके अलावा जो EX वाला फंक्शन है इसके अंदर DW flags भी हैं, फ्लैग्स की कई मुख्तलिफ कॉन्फ़िगरेशंस हैं, आप MSDN के अंदर मज़ीद उसकी डिटेल जो है वो देख सकते हैं।
अब आपके पास डीएलएल लोड होगी, आपके पास उस डीएलएल का हैंडल आ गया। अब प्रोग्रामर को उस डीएलएल के किसी फंक्शन को कॉल करना है। एक डीएलएल के अंदर एक फंक्शन नहीं होंगे, कई सारे फंक्शन होंगे। किसी एक स्पेसिफिक फंक्शन को कॉल करना है और उसका एंट्री पॉइंट लेना है। ये काम करने के लिए get proc address get proc address आपके पास एक एपीआई मौजूद है। इसको आप मॉड्यूल स्पेसिफाई करते हैं और प्रोसीजर का नाम स्पेसिफाई करते हैं। केस सेंसिटिव सही नाम होना चाहिए। आप जब नाम उसका स्पेसिफाई करेंगे वो उसके अंदर लुकअप करेगा और जो भी उसका एड्रेस बनता है उस डीएलएल का वो एड्रेस रिटर्न करेगा। इसकी आप रिटर्न टाइप देख सकते हैं, फार प्रॉक है। दूसरा ये भी आपको देखने की ज़रूरत है कि एलपी प्रॉक नेम जो है ये यूनिकोड नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ये एस्की कोड होनी चाहिए, तभी ये नाम जो है ये सही तरीके से एक्सेस हो सकेगा। फिर यहाँ पे जब आपके पास एक एड्रेस आ गया तो फिर आप कोई सी टाइप फंक्शन पॉइंटर बना सकते हैं। सी की तरह का सिंटैक्स यूज़ करके एक आप पॉइंटर टू अ फंक्शन बनाएंगे और उस पॉइंटर को ये एड्रेस असाइन कर देंगे और उस पॉइंटर टू अ फंक्शन, जिस वो फंक्शन का पॉइंटर है उसके जो पैरामीटर्स आप रखेंगे वो वही रखेंगे जो इस एपीआई के पैरामीटर्स हैं, और उसको वो पैरामीटर्स की वैल्यूज़ पास करके उस पॉइंटर टू अ फंक्शन के थ्रू आप कॉल कर सकेंगे।